लो दोस्तो वेलकम बैक तो माई यूटूब चैनल दोस्तो कैसे हैं आप लोग मैं हूं दानेशाब देख रहे हैं मारा यूटूब चैनल एटूजट इलेक्ट्रिक ट्रिक दोस्तो आज हम इसको रिपेर करेंगे यह है बिलोर हीटर ठीके दोस्तो इसमें जो है प्रॉब्लम हम यह आ रही है देखो वायर लगाएंगे हम इसको लेकिन यह ओन नहीं कर रहा है देखेगा हमने यह सीरीज बोड में अपनी वायर को लगा दिया है लेकिन यह ओन नहीं कर रहा है अब हम देखेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है क्योंकि हमने इस ओन करके देख लि वो खोल लिया है यह रहा हमारा ओटो कट ये हमारा आडूकटी दोस्तों काम रहा है अब हुमें इसको ज्रीस को चैट कर लेते हैın क्याक्टी रोल हुमारी ये है रहा हमारा एलिमेंट ठीक है जाकि हमारा इसका शुष्य के ताहेज़दरा पहें है तो दोस्तो देखेगा यह हमारा रहा आटो ट्रिफ पुश बटन कर लेते हैं कि ए क्रोपारेजस के क्रोड़ इसको। लिए टूega जिए देखियागा दुस्तो, हमारा बटन ठीक है। अब बात अपस्रू शूम के इसंदन देख लेते हैं। इसमें सब्लाइ स्वाइब क्यों यहां तक सप्लाइ आ रही है हम इसका फ्योज चेक कर लेते हैं। देके गज़ाए देखेगा दोस्तों इह हमारा फ्यूज लगावा है ठीक है। तो इसको यहां से निकाल लेते हैं। हम इसको लगी-चेक कर लेते हैं। यह देके गज़ा हमारा दूस्तों को घ्राब हो रहा है। कि यह में हमारा सीरीज पे भलप नहीं जल ज़ा रहा है कि अपागर हम टच कर रहे हैं ना तो आ चलिए बहार में इससे देखतें करके देख लेते हैं कि यह देखिये का दोस्ता हमारे फ्यूस करा binnen व्राइब और इसका कि यह कि यह काम निशकु शोर्त हो गया है कि अब हम इसको शॉक्न करके देख लेते हैं और फिर उसके बाद और करके देख थे हैं यह अन होता है है तोадц कि अकिरव है है किर आ यह हमने तार शॉर्ट कर दिये इसकी क्यों इसकी अब हम इसकी लीड लगा ले दें लीड को लगा लिया हमने यह देखिया दोस्ते हमरा एलिमेंट काम करने लगा है इसमें कोई ज्यादा बड़ी प्रॉब्लम नहीं रहती है आप देख सकते हैं इसमें हमारा सिर्फ फ्यूज सराब हो गया था तो फ्यूज को हमने शॉर्ट कर दिया अब हम इसमें दूसरा फ्यूज लगाएंगे और यह चालू हो जाएगा ठीक है दोस्तों इसी तरीके आप भी भी ब्लौरेटर को रिपएर कर सकते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें 10 ऐम अफ्यूज लगावा था ठीक है हमारे पास आप 10 ऐय्ज दियूज तो है नहीं अब हम इसमें यह त्वाइला दस एम्प्यूज यह देख लिगा 10 1000 Ampere का फ्यूज का प्यूज है हम इसको इसको इसमें कनेक्ट करें गो पर इसको चालू करके देखते हैं तो चलिए अब हम फ्यूस को इसमें जोल लेते हैं यह देखिए हैं अब हम इसको चेक करके देख लेते हैं यह देखिया दोस्तो हमारा बिलोवर तो ठीक हो गया है चल रहा है लेकिन हीट कर रहा है लेकिन इसका फैन नहीं चल रहा है जो फैन जो हमारा हीटिंग देता है वो नहीं चल रहा है यह दो लाइटिंग भी आ रही है जल रही है यह मूब भी कर रहा है लेकिन हमारा फैन नहीं चल रहा है अब हम इसको फैन को इसके चेक कर लेते हैं इस पैन में क्या क्या प्रोबलम है क्योंकि हीट तो हमारा करने लगा है लेकिन फैन नहीं चल रहा है इसका जब तक फैन नहीं चलेगा तो फिर यह कामियाब नहीं हो पाएगा तो दोस्तो हम इसको बिलोट को खोल लेते हैं तो दोस्तो हमने इसकी मोटर को निकाल लिया है यह देखिए का हमन इसकी अंदर से मोटर जो है निकाल लिये और यह एलीमेंट हो गया हमारा एलीमेंट तो हमारा ठीक है लेकिं मोटर खराब हो रही है चलिए हम इसको एक बार सीरीज बोट पर लगा के देख लेते हैं ठीक है दोस्तों यह देखेगा तो आप भी इसी तरीके से कोई भी बिलोर को रिपेर कर सकते हैं दोस्तों ठीक है आप भी इसका अगर मोटर मिलेगा हमको मार्कीट में तो हम लाके लगाएंगे क्योंकि मोटर जो है मेरे ख्याल से तो यह मिलने वाली है नहीं क्योंकि बहुत पुराना मॉडरल का विलोर ए ठीक है दोस्तों तो आप भी इसी तरीके से रिपेर करना सी कि इस तरीके से विलोर में क्या फॉल्ट आते हैं क्या क्या प्रफान आती है देखिए हमने पहले इसको जब खुछा इसमें फ्यूज में प्लॉर प्लॉर मारी थि हमने फ्यूस को चेंज कर दिया लेकिन फिर हमारी वाली अखिर हमने लगे देखिव कर देखिएगा हम इसकी नइ नई मोटर को ले आए हैं मार्किट से और यह हमें नई मोटर मिल गई है पुरानी वाली मोटर हमारी यह रही ठीक है दोस्तो अब हम इसको इसमें चेंज करके देख लेते हैं मोटर लगा के हम चला के फिर इसको चेक करते हैं ठीक है दोस्तो यह देखिएगा दोस्तो हमारा ब ठीक है दोस्तों कि हमने इस पे सिर्फ मोटर चेंज की है और फ्यूज इसका खराब हो गया था दोस्तों इसी तरीके से आप भी बिलोर हीटर को रिपेर कर सकते हैं ठीक है कोई ज्यादा बड़ी प्रॉब्लम नहीं रहती है इन में यह देखिएगा पूरी तरीके से मूव कर रहा है और इसका फैन विलेट भी चल रहा है ठीक है दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आईए तो हमारी वीडियो को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को ताकि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच ज झाली